Hello everyone, welcome once again on Indian English grammar taiyari channel. Guys, आज हम लेकर आए हैं diary entry का यह वीडियो। याद रखें कि अगर आप class10 में पढ़ते हैं, 9 में पढ़ते हैं या 11 में पढ़ते हैं तो यह जो diary entry का वीडियो है यह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इससे आप अपने एग्ज़ाम में कम से कम में 2 से 4 नंबर आराम से कवर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ध्यान देना, सबसे पहली बात तो यह है ना कि diary entry का जो काम है आज के समय में बहुत कम हो रहा है। यह कुछ समय पहले, काफ़ी समय पहले, लगभग 20-25 साल पहले जब टेलीफोन नहीं था, आज के ज़माने का एंड्रॉयड फ़ोन नहीं था, तब diary entry का बड़ा ही महत्व था। लोग अपने जीवन के बारे में शाम के टाइम जो है लिखते थे कुछ न कुछ। ठीक है, तो इसी तरह का diary entry होता है। बहुत इजी वे है इसको समझने का, बस आपको थोड़ा ध्यान देकर इसको समझने की ज़रूरत है। ठीक है, ज़्यादा कुछ इसमें होता नहीं है। बाय the way, कोई क्वेश्चन आता है अगर diary entry का, तो इस तरह से जो यहाँ पे हमने ब्लू कलर में लिखा हुआ है, यह एक प्रकार का, मान लीजिए कि एक पैरा है, एक प्रकार का कुछ लाइन है, कुछ थॉट है जिसको हमको पढ़ना है, और इस थॉट को पढ़ने के बाद में हमको इसी के आधार पर जो है diary entry बनानी होती है। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद ही समझ में आएगा क्या करना है हमको इसमें। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि imagine your aunt knitted a lovely woollen cap and gifted it to you on first Jan as a new year gift. कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए कि आपकी बुआ ने एक ऊनी टोपी जो है हाथों से बुनकर आपको एक गिफ्ट के रूप में पहली जनवरी को दिए हैं, है ना। तो अब इसके बाद में हमको लिखना है कि write a diary entry of what happened during the day, your observation and feeling in about 100 to 150 words. अब उसके बाद में इसमें आपको यह लिखना है कि भाई आपने जो कैप, जो टोपी पाई है अपनी आंटी के द्वारा एक गिफ्ट के रूप में, तो उसके द्वारा आपको क्या फीलिंग हुई है, क्या आपको अनुभव हुआ, कैसा लगा है, समझ रहे हैं, कैसा आपको लगा है, यह आपको समझने की ज़रूरत है। और साथ में उस जो फीलिंग जो आपको हुई है, जो अच्छाई या अच्छा लगा है या बुरा लगा है, जैसा भी आपको लगा है, उसके बारे में आपको कम से कम में 100 से 150 शब्दों का एक diary entry बनाना है। बस इतना काम आपको करना है। तो आइए हम आगे चलते हैं और लिखने का प्रयास करते हैं। कैसे लिखेंगे यहाँ देखें। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो हमने जैसे रेड कलर में यहाँ पे लिखा हुआ है कि फ्राइडे 1 जनवरी, ठीक, एक थोड़ा सा अलग कलर में हमने लिख दिया ताकि जो diary entry है ना वो थोड़ा सा डेकोरेट हो सके, सज सके, देखने में अच्छी लगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमने रेड कलर में ये लगा दिया।
अब यहीं कॉर्नर में, मतलब इस कोने पे ही हमको ये लिखना है, ठीक। इसको मान लो हम एक रेक्टेंगल बना देंगे, एक आयत बना देंगे ताकि ये थोड़ा कवर हो सके, है ना। और उसके बाद में देखिए हम ये लिखना शुरू कर रहे हैं जो ब्लू कलर में है, ठीक। तो ब्लू कलर में देखिए यहाँ पे ही ऊपर साइड में ही हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, टाइम। जिस टाइम पे अक्सर लोग डायरी लिखा करते हैं शाम के ही टाइम, तो इसलिए हमने यहाँ पे दिया हुआ है एट पी एम, ठीक। और उसके बाद में हमने नीचे जो है लिख दिया डियर डायरी। यह डियर डायरी जो शब्द है गाइज, यह आपको लिखना बहुत आवश्यक है। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे डियर डायरी लिख दिया। अब हम आगे जो है लिखना शुरू करेंगे। अब देखिए आप यहाँ पे आगे क्या लिख रहे हैं, इसको ध्यान से समझिएगा, ठीक है। बस वही फीलिंग हमको यहाँ पे लिखना है। तो फीलिंग में क्या लिख रहे हैं हम कि today I was thrilled when aunt my best friend gifted me a woollen cap. इसका मतलब है कि आज मेरी सबसे प्यारी मित्र मेरी बुआ ने मुझे एक ऊनी टोपी जो है सुंदर सी गिफ्ट के रूप में दिया। It is reeded in beautiful colours which is my favourite and has beads at the edge, जो कि बहुत ही सुंदर कलर से बुना हुआ है और जो कि मेरा सबसे पसंदीदा कलर है। और इसके किनारे में जो है बड़ा सुंदर सा कलर लगाकर मेरी बुआ जी ने बुना है। उसके बाद में हम अपनी फीलिंग और भी आगे बढ़ा रहे हैं कि it fits so soft around the head, यह जो है मेरे सर पे बहुत अच्छे ढंग से फिट हो जाती है। I just love it, मुझे यह बहुत ज़्यादा पसंद है। There was a lot of excitement in the house since morning as the new year begins today. और हमारे घर में बहुत ज़्यादा शोरगुल, बहुत ज़्यादा अच्छा लोगों को लग रहा था जब से भी सुबह हुई है आज नए साल की। Father and mother disclosed their new year resolutions after we wished happy new year to each other. हमारे माता पिताजी ने जो है जब हमने उनको हैप्पी न्यू ईयर कहा तो उन लोगों ने भी बहुत अच्छे ढंग से हैप्पी न्यू ईयर को विश किया। इसके बाद में है we went to aunt's house to wish her and seek her feeling blessings. उसके बाद में हम सभी लोग मिल कर के बुआ जी के घर गए, जिन्होंने हमें इस तरह की जो है गिफ्ट की थी कैप, ताकि हम उन्हें भी आराम से विश कर सकें हैप्पी न्यू ईयर और साथ में उनका आशीर्वाद ले सकें। She had a bright smile on her face, उसके चेहरे पर बहुत ज़्यादा खुशी थी, बहुत ज़्यादा मुस्कुराहट थी। और उसके बाद में है एंड हगेड अस लविंगली, और उन्होंने हमें प्यार से गले लगाया। Then she gave me the cap, उसके बाद में उन्होंने मुझे वह कैप दिया। I had often seen her engrossed in it for hours when I would visit her at weekends. मैं जब भी उनके यहाँ जाता था वीकेंड में तो वो हमेशा उसको बुनने में बिजी रहा करती थी। I give her a warm hug, मैंने भी उन्हें प्यार से गले लगाया।
I am feeling very happy and grateful, मैं उसके लिए बहुत ज़्यादा आभार व्यक्त करता हूँ। गुड नाइट, उसके बाद में गुड नाइट लिखा है, इसका मतलब बस यहीं तक Diary Entry ख़त्म हो जाती है। तो आपने देखा किस तरह से इस व्यक्ति ने अपनी कैप को लेकर के अपनी फीलिंग को इसमें राइट करके दिखाया है, ठीक। तो बस इतना ही आपको काम करना है। अगर आप इतना काम कर लेते हैं तो आपका डायरी वाला जो काम है, Diary Entry वाला ये काम आपका समाप्त हो गया। तो इस तरह से आप नोट करके एक Diary Entry बना सकते हैं, जिससे आप आसानी से दो से चार नंबर आराम से बोर्ड एग्ज़ाम में कवर कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में अगर आपको लग रहा है कि कोई प्रॉब्लम है तो इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। हम नेक्स्ट टाइम कुछ और भी ऐसे ही सिलेबस को लेकर आते रहेंगे जो आपके बोर्ड एग्ज़ाम में काम करेगा। आज के वीडियो में तो बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day, bye bye.